बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my channel My Efforts. तो आज मैं बनाने लगी हूँ अपने किचन में आप सबके लिए एक ज़बरदस्त सी कौरमे की रेसिपी। मटन का कौरमा आज मैं बना रही हूँ, जो कि बिल्कुल देगी स्टाइल से बनाऊँगी मैं, और आपको बिल्कुल इस इसमें वैसा टेस्ट आएगा जैसे हम रेस्टोरेंट्स या इवेंट्स वगैरह पर जाते हैं तो वहाँ हम खाते हैं। और बहुत ही इजी और बहुत ही कम मसालों से जो घर में आपको हर वक्त अवेल होते हैं उन मसालों से हम इनको बनाएंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं रेसिपी का कि हमें इन इस कौरमे को बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे।
स्टार्ट ही नहीं किया।
तो हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये हैं। यहाँ मैंने मटन का गोश्त ले लिया है, एक किलो के करीब ये गोश्त है और इसमें मिक्स ये गोश्त है, इसमें हड्डी वाला गोश्त भी है और चिकना भी। एक कप के करीब ये ऑयल है, तकरीबन डेढ़ पाव ये ऑयल है। इसी में मैंने प्याज फ्राई की थी और इसको फिर मैंने कौरमे के बनाने के लिए रख लिया है। यहाँ मैंने वन टेबल स्पून जो है कौरमे का मसाला लिया है, वन टेबल स्पून जो है नमक है, हाफ़ के जी जो है वो दही है, आधा किलो दही है, वन टेबल स्पून लाल मिर्च है, इसी तरह ही वन टेबल स्पून धनिया पाउडर है पिसा हुआ, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर है पिसा हुआ और हाफ़ टी स्पून के करीब ही हल्दी ली है मैंने। टू टेबल स्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। अब हम आ जाते हैं ड्राई मसालों की तरफ। तो यहाँ दो से तीन अदद मैंने तेज़पात के पत्ते लिए हैं, वन टेबल स्पून मैंने साबुत गरम मसाला लिया है, वन टेबल स्पून मैंने ज़ीरा लिया है, तीन से चार सब्ज़ इलायची है और थोड़ी सी जावित्री और जायफल ली है मैंने। इतनी लेनी है कि हम इसका वन टेबल स्पून के करीब सफ़ूफ़ बना लें, इसको हम पीस लें। चार अदद मैंने प्याज ली है जिसको मैंने देखें इस तरह ब्राउन कर लिया है, जिस तरह कौरमे की प्याज होती है। और आधा इंच टुकड़ा जो है अदरक का लिया था मैंने, इसको जूलियन कट में काट लिया है। देगची में हम अब ऑयल डालेंगे और इसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। आंच को हमने स्लो रखना है। जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए, आप चाहें तो इसको बनास्पति घी में भी बना सकते हैं। तो हम अपने सारे ड्राई मसाले जो हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे, जिसमें गरम मसाला है, तेज़पात का पत्ता है। चार से पाँच मैंने लौंगें ली थी और चार से पाँच मैंने काली मिर्च ली थी। इसमें गरम मसाले में दो थे तीन टुकड़े जो थे वो दालचीनी के थे और इसी तरह दो से तीन बड़ी इलायची थी। ये कंप्लीट गरम मसाला हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से गरम कर लेंगे इसको। इसके बाद ही हम दो से तीन मिनट के बाद हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, जिसको हम अच्छे से इसमें थोड़ा सा भून लेंगे। तो इसका अरोमा आना जब शुरू हो जाए स्लो आंच पे, उसके बाद हम इसके अंदर गोश्त ऐड कर देंगे। गोश्त को हमने स्लो आंच पर ही थोड़ा सा इसमें कुक करना है ताकि इसका कलर थोड़ा खूबसूरत पहले हो जाए और थोड़ा पिंकिश इसका कलर हो जाए, गोश्त का अपना कलर जब चेंज हो जाए। इसको गोश्त को हम देखें बिल्कुल स्लो आंच पे ही, इसको हमने बिल्कुल स्लो आंच पे रखना है गोश्त को, क्योंकि इसमें ना ही अभी पानी हमने कुछ ऐड करना है ताकि गोश्त जो है वो जले नहीं, नीचे पेंदे में ना लगे। इसको मुसलसल आप हल्के चम्मच चलाती रहें हल्के हाथ से। बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक इसका टेस्ट आता है, बिल्कुल जैसा कि हम बाज़ार में खाते हैं रेस्टोरेंट्स में। यहाँ मैंने नमक ऐड कर दिया है वन टेबल स्पून के करीब। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी गोश्त के अंदर ही। नमक मैंने स्टार्ट में नहीं डाला, अब इस कंडीशन में मैंने इसमें नमक ऐड किया है। जब गोश्त हमारा थोड़ा सा भुन जाए ऑयल के अंदर, तो मैंने यहाँ पर इसके अंदर तीन गिलास के करीब पानी ऐड कर दिया है। अब मैं इसको कुक होने के लिए रख दूँगी, पकने के लिए रख दूँगी तकरीबन ट्वेंटी फाइव मिनट के लिए मीडियम आंच पर। यहाँ हम दही का बैटर तैयार कर लेते हैं। सारे ड्राई मसाले जो हैं वो हम इसमें डाल देंगे, पिसे हुए जो हैं हमारे सारे मसाले। अच्छे से हम सारे मसाले इसमें डाल के ना इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखें दही के अंदर अब यहाँ मैंने कौरमा मसाला भी ऐड कर दिया है। ये जायफल जावित्री का पाउडर है जिसको मैंने पीस लिया था, वन टेबल स्पून के करीब है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब चीज़ को आपस में। अच्छे से देखें मैंने मिक्स कर लिया है। यहाँ मुझे थोड़ा ये दही अभी गाढ़ा लग रहा था तो मैंने इसमें तकरीबन टू टेबल स्पून के करीब मैंने इसके अंदर पानी ऐड कर दिया है ताकि ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए, इसका बैटर बहुत ज़बरदस्त सा बन जाए। दही का बैटर हमारा रेडी हो गया है।
अब ये हमारा जो गोश्त था वो तकरीबन 25 मिनट के लिए कुक हो गया था और 70 परसेंट ये कुक हुआ है। अब मैं इसके अंदर ये दही वाला पेस्ट जो था वो ऐड कर दूँगी। देखें इसका पानी भी था जो था गोश्त में वो हाफ़ रह गया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लें आप। सेवेंटी परसेंट ये कुक है अभी गोश्त और इसमें थोड़ी कसर है अभी, इसलिए मैं इसको इस दही के पानी में, इस पेस्ट में थोड़ा और पकाऊंगी टेन मिनट के लिए। यहाँ पर अब अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं हम। ये जो ब्राउन की हुई प्याज थी इसका मैं ज़बरदस्त सा एक पेस्ट बना लूँगी। इसको ब्लेंडर कर लूँगी। थोड़ा सा पानी डाल के मैं तकरीबन हाफ़ कप मैंने इसमें पानी ऐड किया और इसका अच्छे से मैं एक पेस्ट बना लूँगी। कुछ लोग होते हैं वो इसको कूट के डाल देते हैं या हाथों की मदद से क्रश करके डाल देते हैं, लेकिन मैं पेस्ट बना के डालती हूँ क्योंकि इससे बिल्कुल भी प्याज जो होती है वो सालन में, कौरमे में हमें फ़ील नहीं होती। ये देखें गोश्त हमारा ज़बरदस्त सा कुक हो गया है। अब इस कंडीशन में जब ऑयल भी ऊपर आ गया है, मसाला अच्छे से भुन गया है हर चीज़, अब यहाँ पर मैं प्याज ब्राउन जो की थी उसका जो मैंने पेस्ट बनाया था वो इसमें ऐड कर दूँगी। जो इसकी असल खूबसूरती और असल जो रौनक है कौरमे की वो ब्राउन की हुई प्याज डालने के बाद ही आती है। ये देखें कितना खूबसूरत इसका कलर आ गया है। टेन मिनट्स के लिए मैं इसको और बिल्कुल मीडियम आंच पे रखूँगी। ये देखें अदरक का गार्निशिंग मैंने इस पर कर दी है। बिल्कुल स्लो से मीडियम आंच आपने इसकी रखनी है ताकि जो ब्राउन की हुई प्याज और दही का सब पेस्ट था वो इसमें अच्छे से हल हो जाए। यहाँ मैंने वन टेबल स्पून के करीब केवड़ा डाला है खुशबू के लिए। ये देखें अब मैं इसको मैंने स्लो आंच कर दी थी दो से तीन मिनट के लिए और अब मैंने इसको डिश आउट कर लिया है। देखें गार्निशिंग कर दी है मैंने अदरक के साथ और ये ज़बरदस्ती हमारी रेसिपी रेडी हो गई है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं एक न्यू एफर्ट, एक न्यू रेसिपी के साथ मेरे किचन में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा।